दोस्तों, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों, आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GOV News में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगी सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों, आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, आइए जानते हैं आज के मुख्य समाचार। भारतीय रेलवे करने जा रहा है तीन लाख कर्मचारियों की छंटनी, इन लोगों की जाएगी नौकरी। जी हां दोस्तों, काम चोरी करने वाले कर्मचारियों की छंटनी के लिए भारतीय रेलवे ने जोनल ऑफिसरों में से ऐसे कर्मचारियों को लिस्ट तैयार करने को कहा है, जिनमें से रेलवे मिनिस्ट्री के एक सूत्र के मुताबिक एक ऐसा निर्देश जारी किया गया है जिसमें से ऐसे लोगों को लिस्ट में बनाने के लिए कहा गया है जिनकी उम्र 55 साल पार कर चुके हों या 2020 की पहली तिमाही तक रेलवे में उनकी नौकरी के 30 साल पूरे हो गए हों। रेलवे बोर्ड के जोनल अफसरों में यह पत्र भेजा गया है। उनके अनुसार रेलवे जोनल ने गुजारिश की गई है कि वे अपने स्टाफ का एक सर्विस रिकॉर्ड तैयार करें जिसके साथ उसका परफॉर्मा संलग्न करना होगा। इस रिकॉर्ड में उन कर्मचारियों को शामिल किया गया है जो अपनी 55 साल की उम्र पार कर चुके हों या फिर 2020 तक की पहली तिमाही तक रेलवे में 30 साल नौकरी का पेंशन पाने के योग्य हो चुके हों। पत्र में कहा गया है कि इन दोनों की कैटेगरी के आने वाले लोगों के लिए एक लिस्ट तैयार किया जाएगा। 2020 में इसकी तिमाही का मतलब पत्र में यह साफ करने के लिए कहा गया है कि इसे जनवरी से मार्च 2020 तक किया गया है। आपको बता दें कि रेलवे ने यह पत्र 27 जुलाई को जारी किया गया था क्योंकि यही तारीख पड़ रही है और साथ ही रेलवे बोर्ड ने जोनल अफसरों के लिए लिस्ट भेजने के लिए आखिरी जो तारीख है वो 9 अगस्त को दी है।
आपको बता दें कि
कि लोकसभा में हाल ही में यह जानकारी दी गई थी कि अलग-अलग सरकारी विभागों में काम करने वाले ग्रुप ए और ग्रुप बी में एक दशमलव एक नौ लाख से ज्यादा अफसरों की परफॉर्मेंस की जांच की जाएगी। ऐसा समय से पहले रिटायरमेंट करने वाले नियम के तहत ही उनको लागू होता है। आपको बता दें कि रेलवे सूत्र के मुताबिक रेलवे फिलहाल 13 लाख कर्मचारी अभी मौजूद है और मंत्रालय चाहता है कि इन संख्या को घटा करके 2020 तक 10 लाख। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि अमेरिका चीन के बीच मंगलवार को फिर शुरू होगा ट्रेड वार्ता।
की जाए।
जी हां दोस्तों, अमेरिका और चीन के बीच ट्रेड वार को समाप्त करने के लिए चल रही वार्ता के दो महीने पहले विफल होने के बाद दोनों पक्ष मंगलवार से फिर से बातचीत शुरू करेंगे। दोनों के बीच व्यापार तनाव पर असर वैश्विक स्तर पर पड़ रहा है। मई में दोनों के बीच व्यापार तनाव को खत्म करने के लिए चल रही वार्ता बातचीत विफल रही थी। चीन की प्रौद्योगिकी कंपनी हुआवे पर अमेरिका द्वारा कड़े प्रतिबंध लगाए जाने के बाद दोनों के बीच तनाव बढ़ने के हालत बिगड़ रहे हैं। ऐसे में बाजार को वार्ता फिर से शुरू करने पर भी मुद्दे सुलझने की कम उम्मीद जताई जा रही है। अमेरिका की ओर से वार्ता के तौर पर वित्त मंत्री स्टीवन म्यूचिन और अमेरिका के व्यापारिक प्रतिनिधि रॉबर्ट लाइटजर ने चीन के अपने समकक्ष के साथ शंघाई में मंगलवार को बुधवार से उन्हें वार्ता होनी है। आपको बता दें कि जून से अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और उसके चीनी समकक्ष शी जिनपिंग के बीच इस वार्ता को दोबारा शुरू करने के बीच एक समझौता हुआ था। इस वार्ता का मकसद दोनों देशों के बीच व्यापार मुद्दे को सुलझाना था, जो कि दोनों अर्थव्यवस्था के लिए काफी महंगे साबित हो चुके थे। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में आरएसएस खोलने जा रहा है सैनिक स्कूल, शहीदों के बच्चों के लिए आरक्षित होंगी सीटें। जी हां दोस्तों, आरएसएस उत्तर प्रदेश में बुलंदशहर में आर्मी स्कूल खोलने जा रहा है। यह स्कूल अगले साल से शुरू होगा, जिसका संचालक आरएसएस के शिक्षा विंग विद्या भारती के हाथों में होगा। स्कूल का नाम आरएसएस के पूर्व सर संचालक राजेंद्र सिंह उर्फ रज्जू भैया के नाम पर खोला जाएगा। स्कूल का निर्माण उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर जिले में शिकारपुर में होगा। यह वही जगह है जहां 1922 में रज्जू भैया का जन्म हुआ था। पहले साल स्कूल में एक सौ छप्पन छात्रों को पढ़ाया जाएगा और अगर आरएसएस को लगा कि उसका यह मॉडल सफल हो जाएगा तो वह ऐसे और भी स्कूल खोल सकता है। कुछ रिपोर्ट के मुताबिक आरएसएस द्वारा खोले जा रहे इस स्कूल में करीबन 40 करोड़ का खर्च आएगा। यह क्लास 6 से 12वीं तक की पढ़ाई जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि किसान क्रेडिट कार्ड बनवाने में बड़ा बदलाव, नहीं लेने होंगे यह चार्ज, मिलेंगे सबसे सस्ता लोन। जी हाँ दोस्तों, मोदी सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड बनवाना पहले से काफी आसान कर दिया है। सरकार के निर्देश पर इंडियन बैंकर एसोसिएशन ने केसीसी बनाने के लिए processing fees, inspection, labour forces और रिक्रूट फीस पर नए केसीसी जारी करने के लिए सभी अन्य सर्विसेज चार्ज माफ कर दिया है। इसमें से किसी भी किसान क्रेडिट कार्ड के लिए बनवाना पहले से बहुत आसान हो गया है। केसीसी के लिए यह सारी फीस माफ करने की जानकारी केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर ने यह संसद में दी है। यही नहीं, रिजर्व बैंक ने इसके तहत कोलेक्ट्रेट फीस मतलब कि किसान की लिमिट एक लाख रुपए से बढ़ाकर के एक दशमलव छह जीरो लाख कर दी है। आपको बता दें कि मोदी सरकार ने सभी राज्य सरकारों को बैंक वार और गांव वार शिविर आयोजित करने की सलाह दी है ताकि पात्र किसानों को भटकना न पड़े। केसीसी आवेदन पत्र गांव में से लेकर के संबंधित बैंक शाखा में जमा करवाना होगा। बैंकों को सलाह दी गई है कि वे आवेदन पूरा होने से दो सप्ताह के भीतर केसीसी जारी करें। राज्य स्तरीय बैंकर्स समिति इसकी निगरानी कर रहा है। आमतौर पर जब किसान बैंक के पास केसीसी बनवाने के लिए जाता है तो बैंक उसे तमाम तरह के फीस के लिए उलझा देता है और बैंक अधिकारी नहीं चाहते हैं कि किसानों को पैसा मिले, लेकिन सरकार ने अब इन झंझटों से मुक्त करके किसानों को मुफ्त कर दिया है। जी हां दोस्तों, अब बैंक जाइए और अधिकारी को किसान क्रेडिट कार्ड बनवाना ही पड़ेगा। अगर बैंक अधिकारी यह मना कर देता है तो उस पर कार्रवाई की जाएगी। सरकार चाहती है कि किसान साहूकारों के ज्यादा ब्याज दर पर लोन लेने की जगह बैंक से सस्ते दरों पर लोन पर क्रेडिट कार्ड के जरिए लोन हासिल करें। खेती के लिए तीन लाख रुपए तक का कर्ज मिल सकता है।
जी हाँ दोस्तों,
अगली खबर आपको बता दें कि प्रशांत किशोर ने ममता के लिए फूका बिगुल, टीएमसी को मजबूत करने के लिए बनाया यह प्लान। जी हां दोस्तों, 2014 लोकसभा में प्रधानमंत्री narendra modi की जीत से मुख्य भूमिका निभाकर के सुर्खियों में आए प्रशांत किशोर ने टीएमसी को मजबूत करने के लिए जोर शोर से काम में जुट गए हैं। प्रशांत ने आज कोलकाता में अपने पहले अभियान की शुरुआत की है।
योजना कार्यक्रम के पूर्व बंगाल के टीएमसी में 1200 से अधिक पदाधिकारी और निर्वाचित प्रतिनिधि वहां पर उपस्थित है। आपको बता दें कि प्रशांत के पहले अभियान के तहत अगले 100 दिनों में से 1000 से अधिक स्थानों पर कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे, जिसमें से पार्टी नेताओं के साथ हर स्तर के नेता भी उसमें शामिल होंगे। आपको बता दें कि प्रशांत किशोर ने 5 लाख युवाओं को अपने साथ जोड़ने का फैसला किया है। पीके की टीम यूथ इन पॉलिटिक्स अभियान को सामने रख करके काम कर रही है। इसी अभियान के तहत हर दिन 4000 लोगों का रजिस्टर हो रहा है, जिसमें से यह आंकड़ा बढ़ा करके 10,000 करने को कहा गया है। प्रशांत किशोर की टीम 5 लाख युवाओं को ट्रेनिंग देना चाहती है और खास बात यह है कि इस ट्रेनिंग में कोई भी ऐसा प्लान ले सकता है और जो किसी दल का हो। लेकिन इस सब के पीछे यह सवाल खड़ा होता है कि इसमें तृणमूल कांग्रेस को क्या फायदा होने वाला है। यूथ इन पॉलिटिक्स अभियान के तहत सोशल मीडिया पर तृणमूल कांग्रेस को बढ़ावा दिया जा रहा है। वहीं प्रशांत किशोर की टीम का मानना है कि 5 लाख युवा शक्ति को जोड़ने में तृणमूल कांग्रेस के लिए एडिशनल फोर्स साबित होंगी। इसके पहले आपको बता दें कि सितंबर तक 5 लाख डाटा बेस तैयार हो जाएगा, जिसमें से प्रशांत किशोर 5 लाख युवाओं को तृणमूल कांग्रेस में जोड़ लेंगे और 15 महीने तक उन्हें ट्रेनिंग देंगे। बहरहाल प्रशांत किशोर पश्चिम बंगाल में होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर पार्टी को मजबूत करने की कवायद शुरू कर दी है, लेकिन इस पर बीजेपी की क्या प्रक्रिया है यह अभी देखने वाली है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि 31 जुलाई को कांग्रेस महासचिव प्रभारियों की बैठक, राजीव गांधी की जयंती की तैयारी पर होगी चर्चा। जी हां दोस्तों, कांग्रेस के आगामी 31 जुलाई तक पार्टी के महासचिवों और राज्य प्रभारियों की बैठक बुलाई गई है, जिसमें से पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की जयंती से जुड़े कार्यक्रमों की तैयारी पर मुख्य रूप से वहां पर चर्चा होगी। पार्टी सूत्रों के मुताबिक 20 अगस्त को राजीव गांधी की 75वीं जयंती के अवसर पर कांग्रेस देश भर में कार्यक्रम का आयोजित करने जा रही है, जिसमें से बतौर प्रधानमंत्री गांधी के योगदान के तौर पर उपलब्धियों के बारे में युवाओं को जानकारी दी जाएगी। बैठक का मुख्य एजेंडा इस कार्यक्रम को तैयार करना है और यह सूत्रों का कहना है कि राहुल गांधी के अध्यक्ष पद पर इस्तीफे की घोषणा के बाद होने जा रही महासचिवों की बैठक में दूसरी राजनीतिक मुद्दे पर भी चर्चा होगी। सूत्रों का यह भी कहना है कि अगस्त में पहले सप्ताह में अध्यक्ष पद के संदर्भ में निर्णय लेने के लिए पार्टी कार्य समिति की बैठक बुलाई जा सकती है। हालांकि फिलहाल इस पर कोई अभी निर्णय नहीं हुआ है। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आइए जानते हैं आज की सोने चांदी के ताजा भाव क्या रहेंगे। जी हां दोस्तों, स्थानीय ज्वेलर्स की मांग घटने से दिल्ली सराफा बाजार में सोना पचास रुपए टूट करके पैंतीस हजार सात सौ बीस रुपए प्रति दस ग्राम पर पहुंच गया है। वहीं बात करें चांदी की तो चांदी सौ रुपए के नुकसान से इकतालीस हजार नौ सौ रुपए प्रति किलो पर पहुंच गया है। वैश्विक स्तर पर न्यूयॉर्क में सोने का हाजिर मूल्य चौदह सौ उन्नीस दशमलव चार जीरो प्रति औस डॉलर रहा है। वहीं दूसरी ओर चांदी कुछ नुकसान के साथ सोलह दशमलव चार चार डॉलर प्रति औस पर चली गई है। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आइए जानते हैं आज के पेट्रोल डीजल के ताजा भाव क्या रहेंगे। जी हां दोस्तों, पेट्रोल डीजल के दामों में भारी गिरावट आई है। पिछले सप्ताह में पेट्रोल के दाम तो कम हो रहे थे, लेकिन डीजल के दाम स्थिर थे, लेकिन आज पेट्रोल डीजल के दामों में राहत मिली है। देश में मेट्रो शहरों में पेट्रोल के दाम तकरीबन 15 पैसे और डीजल के दामों में तकरीबन 12 पैसे की गिरावट दर्ज की गई है।
वहीं बात करें दिल्ली में तो पेट्रोल की डीजल बहत्तर दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर यानी कि सुबह से पंद्रह पैसे की घटती हुई इसमें नजर आ रही है। वहीं बात करें डीजल की तो डीजल में छियासठ दशमलव जीरो सात रुपए प्रति डॉलर यानी कि कल के मुकाबले ग्यारह पैसे कम हुई है।
जी
हाँ दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि भारत में पहली बार होगा ज्वाइंट वार गेम, जैसलमेर में आठ देशों के बीच होगी टक्कर। जी हाँ दोस्तों, भारतीय सेना देश में पहली बार ज्वाइंट वार गेम एक्सरसाइज का आयोजन करने जा रही है। इस ज्वाइंट वार एक्सरसाइज का आयोजन जैसलमेर में होगा और कुल आठ देश इसमें भाग लेने वाले।